सो है गाइस, तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। तो जैसे कि आप लोगों को पता है, 12th based paramedical diploma courses की जो Counselling है वो 20 दिसंबर से लेकर 23 दिसंबर तक होगी। एंड इसमें जो 12th based paramedical diploma courses हैं, लाइक आपके पास मेडिकल असिस्टेंट हैं, लैब असिस्टेंट है, ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट है, ईसीजी टेक्नीशियन हैं, आपके पास सैनिटरी इंस्पेक्टर हैं, डी फार्मेसी हैं। तो बहुत सारे डिप्लोमा कोर्सेज हैं। इसमें 20 दिसंबर से आपकी Counselling स्टार्ट हैं। आप लोगों ने डिटेल्ड वीडियो देखा होगा जिसमें हमने बात की है इस Counselling के बारे में। अगर आप लोगों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी और कमेंट्स में भी। एंड आप लोगों ने merit list भी डाउनलोड किया होगा जहां से आपको अपनी रैंक मिलेगी। एंड रैंक वाइज आपको जाना है, Counselling में पार्टिसिपेट करना है। ऑफलाइन आपकी Counselling होगी jkbopee office Srinagar and jkbopee office Jammu में। सो ये एक इम्पॉर्टेंट वीडियो है, इसमें हम एक इम्पॉर्टेंट डाउट के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि यहाँ पर पॉइंट नंबर 5 में डिस्कस किया गया है। सो, जो भी आप में से ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने GNM, ANM और MRT की Counselling में पार्टिसिपेट किया है और यहाँ पर अब चाहते हैं कि हम paramedical diploma course में Counselling करें, तो इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर किसी बच्चे को GNM, ANM या MRT में सीट मिली है, क्या वो पार्टिसिपेट कर पाएगा, नहीं कर पाएगा? अगर गवर्नमेंट सीट मिली है तो क्या कर सकता है, अगर प्राइवेट सीट मिली है तो क्या कर सकता है? तो ये एक इंपॉर्टेंट डाउट है, क्योंकि आप लोगों को पता है 11 दिसंबर से लेकर 19 दिसंबर तक पहले GNM, ANM and MRT की Counselling थी एंड 20 दिसंबर से अब 12th based paramedical diploma courses में Counselling है। And 12th based paramedical diploma courses जिसमें बहुत सारे कोर्स हैं, उनमें सीट्स भी अच्छी खासी हैं एंड गवर्नमेंट सीट्स भी अच्छी खासी हैं। वाइल एज जो ANM था इसमें सिर्फ प्राइवेट सीट्स थी, MRT में सिर्फ 20 गवर्नमेंट सीट्स थी सिक्किम में, एंड GNM में सिर्फ 440 गवर्नमेंट सीट्स थी, बाकी प्राइवेट सीट्स थी। अगर आपको प्राइवेट सीट मिली है 11 से लेकर जो 19 तक Counselling हुई GNM, ANM and MRT में, तो आप यहाँ पर Counselling कर पाओगे। अगर आप चाहते हो कि हम paramedical diploma course में Counselling करें तो आप कर सकते हो, लेकिन कंडीशन है अगर आपको प्राइवेट सीट मिली है। ओके, अगर आपको प्राइवेट सीट मिली है, कोई प्राइवेट कॉलेज मिला है, तभी आप यहाँ पर 12th based diploma courses में Counselling कर पाओगे। एंड और एक कंडीशन है, अगर आप लोगों ने अप्लाई किया था 12th based paramedical diploma courses में, अगर आपके merit list में वहाँ पर PM एक ऑप्शन है, PM यानी पैरामेडिकल, अगर वहाँ पर PM के नीचे आपका यस है, यानी इसका मतलब आपने पैरामेडिकल कोर्स में अप्लाई किया है, डिप्लोमा कोर्सेज ये हैं 2 साल के डिप्लोमा कोर्सेज, तभी आप यहाँ पर इनके लिए Counselling में पार्टिसिपेट कर पाओगे। ये पहली कंडीशन है, अगर आपने PM यानी पैरामेडिकल में यस किया है तभी आप Counselling कर पाओगे। दूसरी बात, अगर आपको GNM, ANM and MRT में प्राइवेट सीट मिली है तब भी आप यहाँ पर Counselling कर पाओगे। सो ये दो कंडीशंस हैं। अब अगर आपको GNM, ANM and MRT में गवर्नमेंट सीट मिली है, ओके, वैसे ANM में गवर्नमेंट सीट तो है नहीं, अगर आपको जीएनएम या एमआरटी में गवर्नमेंट सीट मिली है अपनी चॉइस के बेसिस पे, तो आप यहाँ पर Counselling में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे paramedical diploma courses के लिए। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर आपको जीएनएम या एमआरटी में गवर्नमेंट सीट मिली है अपनी चॉइस के बेसिस पे, ओके, ओन चॉइस, अगर आपको अपनी चॉइस के बेसिस पे जीएनएम और एमआरटी में गवर्नमेंट सीट मिली है तो यहाँ पर आप एलिजिबल नहीं हो Counselling के लिए, इरेस्पेक्टिव ऑफ their choice आप यहाँ पर M R sorry diploma courses के लिए Counselling में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। इवन कि अगर आप लोगों ने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में यस किया था paramedical diploma courses में, ओके, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और अब अगर किसी बच्चे को G N M, A N M या एम आर टी में प्राइवेट कॉलेज मिला है, प्राइवेट सीट मिली है, अब आप चाहते हो कि हमें गवर्नमेंट सीट मिली किसी भी branch of paramedical diploma course में, तो आप यहाँ पर पार्टिसिपेट कर पाओगे। इन नटशल, अगर आपको G N M, A N M या एम आर टी में प्राइवेट सीट मिली है एंड आप लोगों ने पैरामेडिकल में यस किया है तो आप Counselling कर पाओगे। अगर आपको जीएनएम या एमआरटी में गवर्नमेंट सीट मिली है, आप यहाँ पर Counselling नहीं कर पाओगे।